हेलो गाइज मैं हूँ अपनी चोधरी स्वागत है आप सभी का बोलिवूर्ड के इस खास्टों में जहां पर आज हम बात करेंगे कुछ ऐसे बोलिवूर्ड सितारों की जो कि शोशल मीडिया पर हर तरफ अपनी नीजे जिन्दिगी को लेकर चाय हुए हैं इंस्टाग्राम हो या फेस्बुक हर तरफ ये सितारी सुर्कियों में बने हुए हैं इन्होंने हर तरफ धूम मचाई हुए हैं दोस्तों अब आप सभी के जहन में ये सवाल उठ रहा होगा क्या किरकार हम किस के बात कर रहे हैं तो चलिए दोस्तों अब हम आपको ज़्याद कोली के साथ जुड़ा था लेकिन वो लंबे समय तक के लिए नहीं चल पाया कुछ टाइम बाद निहा ककर का हीमान स्कोली के साथ ब्रेक अप हो गया निहा ब्रेक अप के बाद काफी तूट सी गई थी इसके बाद उन्होंने किसी को भी डेट नहीं किया हालांकि सो इंडि और आदित्य नारायन का गुवा वाले बीच पर गाना रिलीज हुआ था जोकि सुपर हिट गया था बाद में पता चला कि आदित्य नारायन किसी और को डेट कर रही थैं जिससे ये साफ हो गया था कि नहा और आदित्य नारायन की बीच ऐसा कुछ भी नहीं था खास बात यह है कि निहा ककर की लाइफ में उनके स्पेशल परसन के एंटरिफ हो चुकी है। आप सभी को बता दे कि निहा ककर के एक्स बॉइफिंड हीमान स्कोली के ब्रेकप के बाद निहा काफी तूट सी थी लेकिन अब निहा ककर रोहन पृत सिंग को डेट कर रही थी। यह वहीं रोहन पृत सिंग है जो सहना जुगिल के सोग उसे शादी करोगी में नजर आए थे। रोहन पृत सिंग पंजाबी इंडुस्ट्री के जाने माने सिंगर है। निहा ककर ने इस बात का खुलासा उनके इंस्ट्राग्राम के IGTV स्टोरी पर किया था जिसमें रोहन पृत सिंग निहा ककर को डायमेंड दच्छला सोंग पर रिंग पैनाते हुए नजर आए। इस वीडियो के कुछ टाइम बाद ही रोहन पृत सिंग और नेहा ककर की चर्चा सीधा शादी तक पहुँच गई थी। इस खबर को सुनकर हिमान स्कूली का भी रियक्शन आ चुका है जिसमें उन्होंने कहा है कि ये अच्छी बात है कि नेहा ककर अपनी लाइफ में मुववन कर चुकी हैं। आपको बता दे कि रोहन पृत सिंग की उमर 25 साल है तो वही नेहा ककर की उमर 32 साल है। खुशी की बात ये है कि फाइनली नेहा और रोहन पृत सिंग एक दूसरे के साथ साधी के बंदन में बन चुके हैं। हालांकि अब नेहा ककर की जिंदगी में खुशिया ने दोबारा से दस्तक दे दी हैं। आज वो अपनी जिंदगी में बेहत खुश हैं। उमीदे दोस्तों आप सभी को ये स्टोरी पसंताई होगी। चलिए दोस्तों मिलते हैं एक न्यू स्टोरी के साथ तब तक के लिए बने रहे ये अर्थप्रकास के साथ। ताज़ा अपडेट्स वो बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें अर्थप्रकास टीवी और बेल आइकन दबाना न भूलें।